Audio Jungle.
एक कुली ने रेलवे स्टेशन की वाई-फाई से पढ़कर पास की आई ए एस की परीक्षा, पेश की कामयाबी की नई मिसाल। देश में गरीबी का आलम यह है कि लोग गुजारा करने के लिए बहुत बार गुलामों की जिंदगी जीते हैं। ऐसे ही एक गरीब लड़का रेलवे स्टेशन पर कुली का काम करता था। दूसरों का बोझ उठाकर वो अपने लिए दो वक्त की रोटी जुटा लेता था। पर उसकी आंखों में बड़े सपने पल रहे थे। वो भी दूसरों को देख सोचता था कि सूट-बूट पहनकर किसी दिन अफसर बने। पर उसके पास न घर था, न किताबें, नोट्स और कोचिंग जैसी सुविधाएं, लेकिन गरीबी और लाचारी में भी उसने हौसला बनाए रखा। वो रेलवे का फ्री वाई-फाई इस्तेमाल करके पढ़ाई करने लगा। कड़ी मेहनत वाले काम के साथ वो पढ़ाई भी करता रहा और यूपीएससी के एग्जाम को पास कर गया। आई ए एस सक्सेज स्टोरी में हम आपको केरल के कुली के संघर्ष की कहानी सुना रहे हैं, जिसने आई ए एस अफसर बनकर सबको चौंका दिया था। हर साल लाखों बच्चे यूपीएससी की तैयारी के लिए कोचिंग में लाखों रुपये खर्च करते हैं। पर यह कहानी है एक छोटे से फोन से रेलवे का फ्री वाई-फाई इस्तेमाल कर पढ़ाई करने वाले केरल के एक कुली की है। केरल से ताल्लुक रखने वाले श्रीनाथ वाले एक बेहद गरीब परिवार से है। जैसे वे बड़े हुए उन्होंने दसवीं तक की पढ़ाई कर ली। उसके बाद श्रीनाथ ने एर्नाकुलम रेलवे स्टेशन पर यात्रियों का सामान ढोने वाले कुली का काम करना शुरू कर दिया। पर इस श्रीनाथ के पास ऐसा कोई संसाधन नहीं था। फिर भी वो देश की सबसे बड़ी और कठिन परीक्षा में शामिल होने वाली सिविल सेवा परीक्षा क्रैक कर लिया। उनके पास पढ़ाई करने के लिए भी वक्त नहीं था। वो कोचिंग नहीं ले सकते थे क्योंकि उन पर अपना घर चलाने का दबाव था। ऐसे में उन्होंने रेलवे स्टेशन पर अपने फोन से पढ़ाई करना शुरू कर दिया। श्रीनाथ अपने फोन पर नोट्स बनाते और काम के दौरान ऑडियो बुक्स और डिजिटल कोर्सेज सुनकर सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी करते थे। रेलवे का फ्री वाई-फाई ही उनका एकमात्र सहारा था। श्रीनाथ बताते हैं कि जैसे ही उन्हें कुली के काम से फुर्सत मिलती थी वो स्टेशन पर पढ़ने बैठ जाते। मैं स्टेशन पर इस्तेमाल होने वाले फ्री वाई-फाई का इस्तेमाल करके लेक्चर के वीडियोज और ऑडियोज डाउनलोड कर लेते थे और पढ़ाई करते थे। इनका कहना है कि मैं दूसरों का सामान उठाते उठाते लेक्चर और डिजिटल कोर्सेज सुनता रहता था। ऐसे मेरी पढ़ाई होती थी। इसके पहले वो दो बार एग्जाम दे चुके थे लेकिन सफलता नहीं मिली थी, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं छोड़ी, आखिरकार मेहनत रंग लाई। रेलवे स्टेशन पर दूसरों का बोझ ढोने वाले इस कुली के संघर्ष और काबिलियत को लोगों ने सैल्यूट किया।
दूसरे स्टूडेंट्स के लिए ये एक बहुत बड़ा सबक और सीख है। फिर वो दिन भी आया जब श्रीनाथ ने साल 2018 में केपीएससी एग्जाम क्लियर कर हर किसी को हैरान किया है। पेशे से कुली श्रीकांत ने ये परीक्षा बिना किसी कोचिंग और नोट्स के पास की। उन्होंने तीसरी बार में ये परीक्षा पास की। घोषणा। यह आर्टिकल कई वेबसाइट से मिली जानकारियों के आधार पर बनाई गई है। Yuva Media अपनी तरफ से इसकी पुष्टि नहीं करता है।